हेलो बच्चों, आज हम क्लास एट्थ के English Honeydew बुक में जो पोएम नंबर फोर्थ दी है the last bargain, वो करने जा रहे हैं। तो बच्चों, bargain का मतलब होता है मोल भाव करना, यानी कि बातचीत करके प्राइस को कम कराना। तो आपने I am sure life में कभी ना कभी या तो बार्गेनिंग की होगी या फिर बार्गेनिंग देखी होगी। तो चलिए चैप्टर पढ़ते हैं और जानते हैं कि कौन सी बार्गेनिंग है जो इस चैप्टर में लास्ट बार्गेनिंग है और वो इंसान को पसंद आई है। तो चलिए चैप्टर पढ़ करके देखते हैं इसमें किस चीज़ की बार्गेनिंग की बात हो रही है। A bargain is an agreement in which both parties promise to do something for each other. Someone is looking for work, waiting to be hired. He strikes a bargain but thinks it worthless. He tries twice again but doesn't like either. Finally, in the last bargain, when he is hired for nothing whatever, he is happy as never before. What is the bargain and why is it the best? तो बच्चों, bargain जो होता है वो एक एग्रीमेंट होता है, एक तरीके का समझौता होता है जिसमें दो पार्टीज एक दूसरे के लिए कुछ ना कुछ करने के लिए तैयार होती हैं। जैसे कि अगर आपके घर में कोई एक मेड रखना चाहती हैं आपकी मम्मी, तो वो मेड बोल रही है कि मुझे महीने भर का टेन थाउजेंड चाहिए, और मम्मी कहती हैं कि नहीं आप आठ हज़ार में काम कर लो। थोड़ी देर की बातचीत के बाद वो दोनों नाइन थाउजेंड में एग्री हो जाते हैं। अब वो नाइन थाउजेंड में आपका काम पूरे महीने भर करेंगी वो मेड, और आपकी मम्मी महीने के एंड में उसे नाइन थाउजेंड देंगी। तो इस तरीके का जो ये एग्रीमेंट होता है इसे ही बार्गेनिंग कहते हैं। आप कभी शॉप पे जाते हो कुछ सामान खरीदने के लिए, तो वहाँ पे भी दुकान वाला कुछ प्राइस बोलता है कि लाइक ये हंड्रेड रुपीज़ का है, और फिर आप कहते हो कि नहीं एटी में लगा लो, और कुछ देर की बातचीत के बाद वो नाइन्टी में आपको सामान देने के लिए तैयार हो जाता है और आप भी लेने के लिए तैयार हो जाते हो। तो इसे ही बार्गेनिंग कहते हैं। तो इस चैप्टर में एक मजदूर है जो कि चाहता है कि काम करना और चाहता है कि कोई उसे हायर कर ले किसी भी काम के लिए, और वो इधर उधर घूम रहा है। फिर उसके साथ एक बार्गेनिंग होती है, लेकिन उसे वो पसंद नहीं आती। उसके बाद दोबारा उसे दो लोग और हैं हायर करना चाहते हैं, लेकिन उसे वो भी पसंद नहीं आता। और फिर फाइनली लास्ट में उसके साथ कुछ बार्गेनिंग कोई करता है और वो उसको हायर करना चाहता है, काम पे रखना चाहता है, लेकिन उसके बदले में वो उसे कुछ नहीं देगा। लेकिन फिर भी वो मज़दूर जो है हैप्पीली उसके लिए काम करने के लिए तैयार हो जाता है। तो चलिए देखते हैं इस चैप्टर को पढ़ के कि वो बार्गेनिंग क्या है और वो क्यों इतनी बेस्ट थी कि उसने कुछ ना मिलने पर भी एग्री हो गया उसके लिए काम करने के लिए। Come and hire me, I cried while in the morning I was walking on the stone paved road. Shirt in the hand, the king came in his chariot. He held my hand and said, I will hire you with my power. But his power counted for naught, and he went away in his chariot. तो एक मजदूर है जो कि सुबह सुबह आवाज़ लगा रहा है सड़क पर और कह रहा है कि आओ और मुझे हायर कर लो, आओ और मुझे अपने काम के लिए हायर कर लो। और वो जो सड़क है, जिस सड़क पे वो चल रहा है, वो सड़क पत्थरों से बनी हुई सड़क है। तभी वहां पर एक किंग आता है अपने चैरियट में बैठ करके, इसका मतलब होता है रथ पे बैठ करके आता है और उसके हाथ में एक तलवार होती है और वो उस मजदूर का हाथ जो है पकड़ के कहता है कि मैं तुम्हें अपनी पावर से हायर करूंगा, मतलब मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं अपनी ताकत से तुमको हायर कर लूंगा। लेकिन वो जो मजदूर होता है उसको वो बात पसंद नहीं आती, उसको वो एग्रीमेंट जो वो बार्गेनिंग का एग्रीमेंट था वो पसंद नहीं आता कि मैं किसी के लिए पावर में नहीं बिक सकता। और फिर राजा को वहां से वापस अपने चैरियट में बैठ करके जाना पड़ता है। In the heat of the mid days the houses stood with shut doors. I wandered along the crooked lane. An old man come out with his bag of gold. He pondered and said, I will hire you with my money. He weighed his coins one by one, but I turned away. फिर थोड़ी देर बाद जो है वो दोपहर हो जाती है, दिन आ जाता है। अभी मॉर्निंग में वो ढूंढ रहा था ना अपने लिए काम, अब थोड़ा सा दिन हो जाता है। सारे जो घरों के दरवाजे हैं वो बंद हो जाते हैं क्योंकि धूप बहुत है। और वो जो आदमी है, वो जो मजदूर है, वो अभी भी इधर उधर अपने काम के लिए भटक रहा है कि कोई तो उसे काम के लिए हायर कर ले। तभी एक बूढ़ा आदमी आता है, उसके पास बहुत सारे पैसे होते हैं, एक बैग होता है जिसमें बहुत सारे गोल्ड होते हैं। और फिर वो आकर के उस मजदूर से कहता है कि I will hire you with my money, मैं तुम्हें अपने पैसों से हायर करूंगा, मतलब मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा और तुम्हें अपना गुलाम बनाऊंगा। लेकिन वो बात भी मजदूर को पसंद नहीं आती। वो बहुत सारे कॉइन्स है जो एक एक करके गिराता है, लेकिन मजदूर जो है वो वहाँ से चला जाता है क्योंकि उसे पैसों के लिए भी किसी का गुलाम नहीं बनना है। तो चलिए देखते हैं थर्ड पैराग्राफ में क्या होता है। It was evening, the garden hedge was all a flower. The fair maid come out and said, I will hire you with the smile. Her face paled and melted into tear. She went back alone into the dark. फिर तभी ना आप काम ढूंढते ढूंढते दोपहर से शाम हो गई। पहले तो मॉर्निंग में जब अपने लिए काम ढूंढ रहा था तो एक राजा आया और वो उसको अपनी पावर से हायर करना चाहता था, लेकिन वो नहीं गया मजदूर। फिर उसके बाद दोपहर हो गई और एक बूढ़ा आदमी आया और वो उसको अपने पैसों से हायर करना चाहता था, फिर भी उसे वो एग्रीमेंट पसंद नहीं आया। फिर अब शाम हो गई है और शाम में जो गार्डन है उसके हेज पर, गार्डन में बच्चों आपने देखा होगा ना कि चारों तरफ जो रास्ता होता है उस रास्ते पे बड़े छोटे छोटे पौधे लगे होते हैं, आपके घुटनों तक की हाइट के पौधे लगे होते हैं रास्ते में किनारे किनारे। तो जो घुटने तक वो जो पौधे लगे हुए हैं उसे हेज कहा जाता है। उस हेज पर ही ना बहुत सारे फ्लावर्स हैं। अब वो शाम में गार्डन तक पहुंच गया है अपने लिए काम ढूंढते ढूंढते। तभी एक खूबसूरत सी औरत वहां पर आती है और वो उसको कहती है कि मैं तुम्हें हायर करूंगी अपनी स्माइल से, मतलब मैं स्माइल करूंगी और तुम मेरे गुलाम बन जाओगे।
ऐसा कहती है वो। लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी जो स्माइल है वो भी फीकी पड़ने लगती है और उसके आंखों में जो है वो आंसू आ जाते हैं। मतलब वो स्माइल करते करते वो दुख में कन्वर्ट हो जाता है, उसके स्माइल टीयर्स आ जाते हैं उसकी आंखों में और उसे भी वापस लौटना पड़ता है अंधेरे में, वापस वो चली जाती है। और वो जो मजदूर है वो उसका भी गुलाम नहीं बनता, उसके लिए भी काम करने के लिए एग्री नहीं होता। तो देखिए अभी तक शाम हो चुकी है और अभी तक कोई भी उसे हायर नहीं कर पाया है। The sun glistened on the sand and the sea waves broke waywardly. A child sat playing with the shells. He raised his head and seems to know me and said, I will hire you with nothing. From henceforward that bargain struck in child's play made me a free man. अब काम ढूंढते ढूंढते ना शाम हो जाती है, एकदम रात हो जाती है और वहाँ पे वो समुद्र के किनारे पहुँच जाता है। वहाँ पे समुद्र की लहरों के बीच में समुद्र के किनारे एक छोटा सा बच्चा जो होता है वो शेल्स के साथ, वो जो शेल्स होती है ना इस तरीके के दिखती हैं, देखिए जो सी शेल्स होती हैं जो इस तरीके की दिखती हैं, उसके साथ एक बच्चा जो है वो खेल रहा होता है। और मजदूर को ऐसा लगता है जैसे वो बच्चा जो है वो उसे पहले से जानता है। वो बच्चा उसको ना उसकी तरफ सर उठाता है और कहता है कि मैं तुम्हें हायर करूंगा लेकिन उसके बदले में तुम्हें नथिंग, कुछ नहीं दूंगा। और उसी समय से वो जो मजदूर है वो उसका गुलाम बन जाता है, वो उसके लिए काम करने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि उसका काम क्या होता है, एक स्मार्ट बस उस बच्चे के साथ खेलना। तो ये जो पोयम थी ये रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखी थी, आप सभी इनको जानते होंगे। इन्होंने हमारा नेशनल एंथम भी लिखा है, जन गण मन, आप रोज़ स्कूल में गाते हैं इसे। तो I hope आपको ये पोएम पसंद आई होगी और आपको समझ में आया होगा कि एक इंसान जो है ना तो कभी पावर के लिए बिकने के लिए तैयार होता है, ना ही मनी के लिए बिकने के लिए तैयार होता है, ना ही कोई एक स्माइल और खूबसूरती उसे खरीद सकती है। बस आप एक इंसान को एक इंसान तभी खरीद सकता है जो वो भले उसे कुछ ना दे, बस उसे फ्रीडम दे, उसको रिस्पेक्ट दे, तो इंसान जो है वो बिकने के लिए तैयार हो जाता है। जिस तरीके से उस बच्चे ने उस मज़दूर को कुछ नहीं दिया, लेकिन एक जो रिस्पेक्ट है और एक जो फ्री माइंड वाले, जो बिना टेंशन वाली जो लाइफ है उस बच्चे के साथ जो उस इंसान को, उस मज़दूर को मिली, वो ही लाइफ जो है एक इंसान चाहता है। एक इंसान चाहता नहीं है कभी भी कि उसे टेंशन हो, वो हमेशा फ्री माइंड हो करके और एकदम ही अपने मन का मालिक होकर के काम करना चाहता है, और एक बच्चा उसे उसी उसी चीज़ के लिए हायर कर लेता है। तो I hope आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में ही नोटिफिकेशन का बेल ऑन कर दीजिए, ताकि आपके चैप्टर्स और सिलेबस से रिलेटेड जब भी हम नया वीडियो लाएं तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। Thank you बच्चों फॉर वॉचिंग।